Liver cirrhosis की समस्या में हार्मोन बनने और पोषक तत्वों को प्राप्त करने में समय लगता है, साथ ही लीवर में टॉक्सिन की मात्रा भी अधिक हो जाती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं लीवर सिरोसिस की समस्या होने पर दिखने वाले कुछ लक्षणों के बारे में। नंबर वन है भूख की कमी। लीवर सिरोसिस की समस्या होने पर भूख कम लगने लगती है। अगर लंबे समय तक आप बिना कुछ खाए रह पाते हैं तो यह इस बीमारी का एक लक्षण हो सकता है, इसीलिए भूख कम लगने पर आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। नंबर टू है बुखार आना। अगर आपको बार-बार बुखार आ रहा है तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि आपको लीवर सिरोसिस की समस्या हो सकती है, इसलिए इस स्थिति को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें और समय रहते ही डॉक्टर के पास जाकर अवश्य टेस्ट करवाएं। नंबर थ्री है वजन घटना। वजन घटना भी लीवर सिरोसिस की बीमारी का शुरुआती लक्षण है। अगर लंबे समय से आपका वजन केवल घट रहा है तो इस बात पर जरूर गौर करें। नंबर फोर है पेट में दर्द होना। लीवर सिरोसिस की समस्या होने पर पेट में लिक्विड अधिक बनने लगता है। इसके कारण पेट में सूजन हो सकती है, जिससे पेट में दर्द होने लगता है। इसके कारण शरीर के अन्य अंगों पर भी असर पड़ता है। इसलिए अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा पेट दर्द महसूस करें तो आपको यह समस्या हो सकती है। नंबर फाइव पे थकान और कमजोरी महसूस होना। शरीर में थकान और कमजोरी महसूस होने से एक कारण लीवर सिरोसिस की बीमारी भी हो सकती है। इसीलिए अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा थकान महसूस करते हैं तो आपको इसे गंभीरता से लेना चाहिए और डॉक्टर को दिखाना चाहिए। नंबर सिक्स है जी मचलाना। अक्सर खाने या किसी अन्य गंभीर बीमारी के कारण जी मचलाने की समस्या हो जाती है, लेकिन आपको बता दें कि बार-बार जी मचलाना लीवर सिरोसिस के शुरुआती लक्षण भी होते हैं। इसीलिए अगर आप कभी भी आपको यह समस्या हो तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श लें। दोस्तों, इन लक्षणों के दिखने पर तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, अन्यथा समस्या गंभीर हो सकती है। इसीलिए आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। यह जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट दें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।